Good morning. यहाँ पे हो रही है breakfast की तैयारी। तवा गरम हो रहा है क्योंकि मैं यहाँ पे है ना टोस्ट बनाने वाली हूँ और बटर बटर मैंने निकाल लिया है। दूध गरम हो चुका है यहाँ पे। और यहाँ ये बना है ऑमलेट, ये सानवी ने खुद बनाया है। <laughs> बहुत अच्छा बनाया है, मैं आपको दिखाऊं कितना फ्लफी है, कितना बढ़िया है, बहुत अच्छा बनाया है इसने। ये रेडी हो चुका है, ये दोनों बैठ कर खा लेंगे। शर्मा जी घर पर नहीं है तो मेरे अकेले की चाय बन रही है। ऑल्सो मैंने कुछ एक तैयारियां की हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। ये आप देखें, ये है थोड़े से छुआरे, ठीक है, और ये मैंने गर्म दूध में भिगो के रख दिए हैं। ये छः सात घंटे भीग जाएंगे। मुझे ये बेसिकली रात में चाहिए, तो ज़्यादा भी भीग जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये दूध में ना अच्छी तरह फूल चुक फूल जाएंगे, इसलिए मैंने भिगो दिया है। ऑल्सो ये जो छुआरे हैं ना, ये मैंने अच्छी तरह धो लिए थे पहले। Let me show you. इस पानी में मैंने छुआरों को थोड़ी देर भिगोया था, दस पंद्रह मिनट, और उसके बाद अच्छी तरह रिंस करने के बाद इस तरह गर्म दूध के अंदर सोक कर दिया है मैंने। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी ये दाल भिगो दी है। आप देखें, ये मूंग और चना की दाल है। चना की दाल को सोक होने के लिए बहुत वक्त लगता है, इसलिए मैंने ये अभी से भिगो के रख दी है। इसके शाम में मैं बनाने वाली हूँ Ram Ladoo. Hello everyone, good evening.
ये कल तक बढ़िया हो जाएगा।
और मैं जा रही हूँ वॉक पे, और आज मैंने ये चेंज कर लिया क्योंकि वो धुल रहा है।
ला लेके मैं लगा
वो वाला जो है वो मैंने जिवामे से लिया था, जिसके यहाँ पे फेदर जैसा डिज़ाइन है।
या बोरोलिन देना,
और ये वाला क्या है इसका नाम जो हमारे घर के पास है, डिकैथलॉन।
बोरोलिन दे दो जरा, डिकेथलॉन। अरे तुम एक चीज दिखाता हूँ।
ये छाला हो गया था।
कल मैंने इसमें रात को इसके बीटाडाइन लगाई थी थोड़ी सी, अभी ज़्यादा नहीं लगा रहा, पर इसको अब सूख गया है तो, वरना कल तो इसको ऐसे उंगली लगाने में भी जलन हो रही थी।
खुशबू आराम कर, हाँ ये ठीक हो जाएगा तब रिज्यूम लेना।
हाँ ये ना हमारा चैंपियन बच्चा है, पता है कल इसको इतना पेन हो रहा था यार, इसके ब्लिस्टर्स थे, वो छिल गई स्किन इसकी कल, बट वो चल रही थी कंटिन्यूअसली।
हम्म हम्म वो अपना पेन बताती नहीं है,
बताती नहीं है ये बच्चा मेरा।
मम्मी पापा को ही ढूंढना पड़ता है क्या हुआ होगा, कहाँ पे हुआ होगा।
हाँ क्या हुआ होगा।
आ, ये देखो, ये है दाल भीगा हुआ, और ये है मूंग का दाल बिना छिलके का, और चना का दाल। और इसको मैंने अच्छा खासा भिगो लिया है कि चना का दाल एकदम ही अपने आप सॉफ्ट हो गया है। साथ में मैंने ले लिए हैं थोड़ी सी हरी मिर्चें हैं, और ये जो आप देख रहे हो ये है कच्चा हल्दी। इस सीज़न में बड़े आराम से हर जगह मिल जाता है।
आ, इसका है ना बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं। इसको दूध में डाल के पीने से या तो इसका अचार भी करते हैं। आ, आपको चाहिए recipe तो मैं दूंगी आपको, ठीक है। इसका इंस्टेंट अचार बनता है। तो ये है थोड़ा सा कच्चा हल्दी, क्योंकि मैं जो हल्दी होता है पाउडर वो नहीं इस्तेमाल करूंगी, रिप्लेस कर रही हूँ इससे। आपके पास ये नहीं तो आप फिर नॉर्मल हल्दी डालिएगा। एंड सम गार्लिक। तो ये सारी चीज़ें मिला करके, हरी मिर्ची ली है क्योंकि मैं लाल मिर्ची भी नहीं डालूंगी, तो red chilli powder and turmeric powder eliminate करके ये फ्रेश ले लिया है। ये सारी चीज़ें और ये दाल मिला करके एक बैटर जैसा बना लेना है। तो मैं इसको बैचेस में पीस लूँगी और ये एकदम ड्राई नहीं पिसेगा। आपको ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा पानी डालिएगा, क्योंकि ड्राई पीसने में थोड़ा दिक्कत भी आएगा और ड्राई चाहिए भी नहीं हमको। ये वाला जो बैच था ना, क्योंकि इसमें थोड़ा सा मसाला भी डाला था ना मैंने, वो सब पीसना था, इसलिए इसमें मैंने थोड़ा पानी डाला था, तो ये थोड़ा रनी हो गया है, इसलिए इस बारी वाले में मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है। और ये थोड़ा सा ज़्यादा थिक है, इतना थिक नहीं चाहिए, बट ये दोनों मिलके एकदम सही हो जाएगा। तो मैं ये इसके अंदर मिला देती हूँ। दाल पीसना हो गया है।
सारी दाल पीस लेने के बाद इसमें ऐड करेंगे स्वाद के हिसाब से नमक, थोड़ा सा कच्चा ही ज़ीरा, थोड़ा सा curry लीव्स को चॉप करके, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसके अंदर। आप चाहें तो थोड़ा सा ना कूटा हुआ जो आखा धनिया होता है ना, उसको थोड़ा सा कूट करके भी ऐड कर सकते हो, उससे भी अच्छा टेस्ट आता है। और अब हाथों की हेल्प से इसको थोड़ी देर ना फेंट लीजिए। फेंट लेने से ना ये एरी हो जाएगा और बहुत लाइट इसके पकौड़े बनेंगे। और तेल अच्छी तरह से गर्म करने के बाद आप हाथ से, जैसे मैं कर रही हूँ, या तो फिर चम्मच की हेल्प से पकौड़े बना लीजिए।
और ये बैटर थोड़ा और गाढ़ा रखेंगे तो बिल्कुल गोल गोल आप इसे शेप दे पाएंगे, बट ऐसे ये बहुत सॉफ्ट बनते हैं और बहुत लाइट होते हैं, एरी भी बनते हैं और ये बहुत ज़्यादा ऑयल अब्जॉर्ब नहीं करते हैं।
जैसा मैं आपको बता रही थी, आप चाहें तो इन्हें बड़े बड़े भी बना सकते हो, बट ऐसे छोटे छोटे ना बहुत क्यूट लगते हैं, एकदम बाइट साइज़ बहुत अच्छे लगते हैं। ये देखिए मैंने आपको तोड़ के दिखाया, एकदम ही सॉफ्ट और एरी है, बहुत ही ये लाइट बनते हैं। आप ट्राई ज़रूर देना। और एक चीज़ और आपको बताती हूँ, ये जो पकौड़े बने हैं ना, ये मल्टीपर्पज़ है, यानी कि आप इन्हें बनाने के बाद स्टोर कर सकते हो। आ, या तो जिस तरह मैं अभी आपको प्लेट लगा के दिखाऊंगी राम लड्डू वाली, उस तरह आप प्लेट लगा सकते हो। चाहे तो इसको दही बड़े की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और चाहें तो इसकी ताज़ी बड़ी की सब्ज़ी बनाते हैं ना, उस तरह सब्ज़ी भी बनाई जा सकती है। टेस्टी तो है ही, हेल्दी भी काफ़ी होते हैं ये, और मल्टीपर्पज़ है, बनाइएगा ज़रूर। एक प्लेट में निकाल लीजिए ये पकौड़े और इसके ऊपर फ्रेश कसी हुई मूली डालिएगा, ये इम्पॉर्टेंट है इस recipe के लिए। ऊपर से हरी चटनी और मैंने लाल जो मीठी चटनी है ना वो साइड में रख दी है। और ये आपकी राम लड्डू की प्लेट हो गई तैयार। ट्राई देना और मूली के साथ ही खाना, अमेजिंग मज़ेदार लगती है ये। बढ़िया जूसी फ्रेश मूली का लच्छा है ना, आलू टिक्की पर भी डालकर खाया जाता है, इससे Chaat का मज़ा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है।
और हमने आज एक ज़माने के बाद राम लड्डू खाए हैं। आ, मतलब जब हम लोग रहते थे दिल्ली में, टू थाउजेंड फाइव सिक्स की बात हो गई है, तब हम लोगों ने कभी राम लड्डू खाए थे। हाँ, एक बार हम लोग गए भी थे वापस दिल्ली, तब एक बार खाए थे। और शर्मा जी को बहुत ज़्यादा पसंद है, मुझे भी अच्छा लगता है, वो मूली की वजह से ज़्यादा पसंद है मुझे। एज सच वो पकौड़े अगर खाएंगे तो उतना मुझे नहीं पसंद है। शर्मा जी को तो बहुत ज़्यादा पसंद आए, अच्छे थे, लाइट थे एकदम ही, you know ये वाले जो पकौड़े होते हैं ना दाल के, ये बहुत ऑयल अब्जॉर्ब नहीं करते हैं और बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में भी, और थोड़ा सा इसका हेल्थ कोशेंट भी हाई है in comparison to other pakore. और अभी आ चुकी है विंटर्स, विंटर्स में स्ट्रॉबेरीज़ मिलना शुरू हो जाती हैं। हमारे यहाँ पे अभी थोड़े टाइम में स्ट्रॉबेरीज़ मिलनी शुरू हो जाएंगी, which are like fresh and थोड़ी रीजनेबल। तो मैं हर विंटर स्ट्रॉबेरी स्टोर करती हूँ और हर समर मैंगो स्टोर कर लेती हूँ। तो मैं अब सोच रही हूँ कि क्या फ़ायदा अभी स्ट्रॉबेरी का स्टॉक रखने का, because अभी तो फ्रेश आने ही लगी हैं, तो मेरे पास वैसे भी थोड़ी ही बची हैं, तो मैं इसका अभी शेक बना दूँगी। वैसे भी शर्मा जी का मन हो रहा है शेक पीने का। वैसे भी स्ट्रॉबेरी शेक मेरे घर में बहुत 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 ज़्यादा पसंद किया जाता है, फ्रेश स्ट्रॉबेरी वाला। और अगर आपको recipe चाहिए तो ज़रूर से देखिएगा, क्योंकि ये वाला जो बनाती हूँ ना मैं, अगर आपने केवेंटर्स का स्ट्रॉबेरी शेक पिया है ना तो मोर और लेस सेम लगता है, बहुत अमेजिंग लगता है। और मेरी स्ट्रॉबेरी खाली हो जाएगी, तो अभी थोड़ा टाइम हम लोग फ्रेश एंजॉय करेंगे, और जैसे जैसे सर्दी जाने लगेगी तो I will again pile up strawberries in my freezer. और हाँ, ये टी शर्ट जो है ये मैंने आपको कल परसों दिखाया था ना, ये मैंने लिया था पैंटालून से, अभी पहली बार पहना है।
Off season जो फ्रूट्स रहते हैं ना, उनके दाम तो पूछिए ही मत, आसमान छूते हैं। इसलिए जब फ्रूट सीज़न में होता है ना तब आप उन्हें स्टोर कर सकते हैं। मैं आपको स्ट्रॉबेरी के बारे में बताती हूँ, मैं इनको कैसे स्टोर करती हूँ। आ, मैं बाज़ार से स्ट्रॉबेरीज़ लाने के बाद तब जब वो बहुत महंगी नहीं होती तो मैं उनको कपड़े से पोंछ लेती हूँ, मैं धोती नहीं हूँ उन्हें। कपड़े से पोंछने के बाद ड्राई करके उन्हें सीधे फ्रीज़र में स्टोर कर देती हूँ और जब चाहिए तब धो करके इस्तेमाल करती हूँ। आप चाहें तो धो करके भी स्टोर कर सकते हो, बट then बहुत ध्यान देना पड़ेगा आपको कि वो बिल्कुल भी कहीं से भी गीली ना रहें। रही बात ये Keventer style amazing thick strawberry shake की recipe की, तो आप जार के अंदर डालिए थोड़ी सी स्ट्रॉबेरीज़, थोड़ी सी चीनी उसकी स्वीटनेस को एडजस्ट करने के लिए, थोड़ा दूध डाल के इसे एक बार पीस लीजिए और इसके बाद इस पिसे हुए मिक्सचर में डालिए आइसक्रीम, वापस से थोड़ा सा दूध एंड then एक बार और ब्लिट्स कर दीजिए और ये आपका अमेजिंग बहुत टेस्टी, ट्रस्ट मी, बनाकर देखोगे तब आपको पता चलेगा मैं क्यों बोल रही हूँ, बहुत टेस्टी बनता है ये और बहुत आसानी से भी बन जाता है। हाँ, वनीला आइसक्रीम ज़रूर डालिएगा if you want Keventer style.
और ये जो कर्टन आप देख रहे हो ये एक्चुअली शर्मा जी ने यहाँ लगाया। हम लोगों ने जब ये अलमारी वगैरह बनवाई थी ना, तो शर्मा जी ने वो जो कारपेंटर भैया लोग आए थे उनसे कहा था कि आ, क्योंकि ये जो शीशा है ना इसके जस्ट सामने बच्चों का बेड है और ऐसा बोलते हैं कि आ, जब आप सोते हो ना तो आपके शरीर का कोई भी अंग शीशे में नहीं दिखना चाहिए। तो शर्मा जी ने कहा था इस पर कर्टन डालने का कोई इंतज़ाम कर दो, और वो भैया लोगों को नहीं समझ आया। वो जो आइडिया दे रहे थे वो शर्मा जी को कुछ भी फैसिनेटिंग नहीं लग रहा था। तो ये रॉड जिस तरह से लगाया ना, एक तरफ से निकल जाता है, और ये मुझे ज़्यादा नहीं पता, बट ये जिस तरह से फिक्स किया ये शर्मा जी का आइडिया था। फिर ये कर्टन मैंने, ये एक शेयर कर्टन है, ये मैंने अमेज़ोन से मंगाया था और अभी ये यहाँ पे बहुत अच्छा लगता है। और फिर कल शाम को मैंने मिल्क शेक वगैरह बनाया था, उसके बाद से फिर पता नहीं क्यों थोड़ा बहुत ऐसी बातें छिड़ गई कि मेरा मूड he of हो गया एकदम से, ऐसे अकेलापन सा फील होने लगा। और उसके बाद फिर मैंने कुछ ज़्यादा काम नहीं किया, मैंने तो dinner भी नहीं किया, कुछ भी हल्का फुल्का बनाया था, वो सब लोगों ने खा लिया था। मूड अच्छा नहीं था, मैं सोना चाहती थी, बट then Sharma ji को लगा कि थोड़ा सा आ, मतलब उनको पता है कि किस तरह ऐसे मोमेंट्स को संभालना है। तो फिर हम लोगों ने साथ में मिलके थोड़ा बहुत गेम वेम खेला, मूवी देखी, और फिर मुझे सोते सोते हो गया ज़बरदस्त हेडेक। मैं सोच रही थी कि सो जाएंगे, सुबह उठूंगी तो शायद ठीक हो जाएगा, बट सुबह मुझे रात को मैं जब सोई थी उससे भी ज़्यादा इंटेंस हेडेक हो रखा था। तो इस चक्कर में सुबह से कुछ भी ज़्यादा मैंने मोटा कोई भी काम नहीं किया, रिकॉर्डिंग तो बिल्कुल भी नहीं की, बिल्कुल भी व्लॉग नहीं बनाया मैंने। मैंने मेडिसिन ली, बालों में फिर चंपी कर ली, और फिर वो जो तेल वेल था वो मैं धोकर अभी आई हूँ। और अभी सोच रही हूँ कि एटलीस्ट ये वाला व्लॉग कम से कम एंड तो कर दें।
और मेरे पास थोड़ी सी गोभी रखी है, आज सब्ज़ी भी कुछ नहीं है, तो उस गोभी का मैं पराठा बनाऊंगी। आ, मुझे किसी ने कहा था कि दी गोभी का पराठा बना देना, तो वो भी ट्राई करेंगे, तो इसलिए मैं उसका पराठा बनाऊंगी। और मुझे आप लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे सजेशन दिए, आपके अपने आजमाए हुए टिप्स दिए, एडवाइसेस दिए about the belly fat thing. तो thank you so much, really thank you so much. आप लोगों ने मेरी बात समझ कर मुझे कंसीडरेबल वैल्यूएबल फीडबैक दिया, I am so thankful. और एक चीज़ थी, बहुत लोगों को ऐसा लग रहा है कि मतलब डाइट से रिलेटेड, तो the thing is कि Uh, मेरा डाइट उतना भी नहीं है जितना आपको मेरे व्लॉग के हिसाब से लगता होगा। मैं इंटरमिटेंट फास्टिंग भी कर रही हूँ, तो मैं दिन में बस दो बार खाती हूँ, उसमें भी मेरा दोपहर का जो मतलब जो लंच रहता है uh, वही थोड़ा सा कंसीडरेट रहता है। बाकी रात में मैं बहुत कम खाती हूँ, कल रात भी मैंने dinner नहीं किया था, तो वैसा नहीं है जैसा आपको लगता है। एंड पैरेलली ये जो चैनल है हमारा, इसमें recipes जो है they play a major role, तो मैं बिल्कुल ही recipes पे कट ऑफ तो नहीं कर सकती, फिर you know फिर इस चैनल का जो रियल एसेंस है वही ख़त्म हो जाएगा। तो मैं recipes तो देती रहूँगी। और रही बात मेरा वेट लॉस जर्नी का, तो one fine day I will get a flat belly hopefully, तो तब मैं फिर आपके साथ शेयर करने की हालत में रहूँगी कि मैंने क्या किया जिससे मुझे अचीव हुआ। अभी तो मैं खुद भी इस जर्नी पे हूँ, तो I hope I have made myself clear कि recipes तो मैं दिखाती ही रहूँगी, because that makes my channel what it is basically, है ना। बहुत सारी और भी चीज़ें हैं, लेकिन that pay that makes the larger portion of it. और दूसरा, अब अच्छा लग रहा है मुझे, और चाय वाय पी चुके हैं हम लोग, अभी मैं बनाऊँगी गोभी के पराठे।
और इसके बाद गोभी के पराठे बनाए तो थे मैंने, बट recipe मैं शेयर करूँगी आपके साथ कल के वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबा हो चुका है। मैं एंड he कर रही थी, then I realise कि ये जो छुआरे मैंने भिगो के रखे थे इसका तो मैंने आपको बताया ही नहीं। तो छुआरे जो भीग चुके हैं दूध के अंदर, इनको इस तरह चाकू की हेल्प से खोल लीजिए। इसके ऊपर एक क्राउन जैसा होता है वो हटा लें, और अंदर एक बीज जैसा होता है वो हटा लें। और इसके बाद ये जो छुआरे हैं और जिस दूध में ये भिगो के रखे हुए थे, इन दोनों को साथ में मिला के पीस लेना है आपको। अगर तो आप इसे इमीडिएटली इस्तेमाल करने वाले हैं तो दूध में मिलाकर पीस लीजिए। अगर आप ये बनाकर फ्रिज में रखना चाहते हैं, तीन दिन ये चल सकता है, तो सिर्फ छुआरे निकाल करके इसका पेस्ट बना लीजिए। और क्योंकि I belong to north, north में इस वक्त बहुत ही कड़ाके की सर्दी होती है, तो वहाँ पे इस तरह के रात में दूध, तरह तरह के छुआरे, बादाम वगैरह का जो इस्तेमाल है ना इस सीज़न में बढ़ जाता है, क्योंकि ये न्यूट्रिशन तो देते ही हैं, सर्दियों में अच्छी गर्माहट भी देते हैं। और ऐसा बोलते हैं कि शरीर बनता है सर्दियों के खाने से, इसलिए हर घर में लड्डू, नट्स, फट्स ये सब का जितना ज़्यादा इस्तेमाल हो सके किया जाता है। तो ये जो पेस्ट बनाया था ना, ये थोड़ा दूध गर्म करने के बाद उसमें मैंने ऐड कर दिया है, और जार में ऐड कर दूँगी थोड़ा सा पानी, जिससे इसके अंदर जो पेस्ट है वो निकल आए। और ये भी ऐड कर दीजिए दूध के अंदर। अब इसको पका लीजिए तब तक जब तक इसमें एक बॉईल आए।
और जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो ऐड कर देंगे इसके अंदर हल्दी। कच्ची हल्दी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, आपके पास नहीं तो आप पाउडर हल्दी भी डाल सकते हो, बट क्योंकि हम सर्दियों का ख़ास ड्रिंक बना रहे हैं तो कच्ची हल्दी का इस्तेमाल करें, बेहतर रहेगा। थोड़ा सा इलायची का पाउडर और दालचीनी का टुकड़ा मैंने ऐड कर दिया है। थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर भी ऐड करेंगे। अच्छी तरह से मिला लीजिए, बॉईल ले लीजिए, इसको रिड्यूस नहीं करना है आपको, सिर्फ अच्छे से पका लेना है उबाल करके। और जैसे ही ये अच्छी तरह से पककर तैयार हो जाए, आप इसका रंग देखें कितना अच्छा कलर आ गया है। और इस स्टेज पे गैस कर दीजिए बंद, बहुत देर उबालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसको छान लीजिए। छानना ज़रूरी है, अदरवाइज़ आप इसे पी नहीं पाएंगे। और ये जो छुआरे हैं इसका सारा ही न्यूट्रिशन दूध के अंदर आ चुका है। तो अच्छी तरह से छान लेने के बाद इसे आप कप्स में, ग्लासेस में सर्व कीजिए एंड पाइपिंग हॉट पीजिए। एटलीस्ट एक छोटा कप आप ज़रूर पीजिए इन सर्दियों में, आपको बहुत पसंद आएगा। बस इसी के साथ आगे हम इस वीडियो के एंड पर। Thank you for watching guys, take care, bye bye.